हेलो स्टूडेंट्स, आज की हमारी Worksheet है Worksheet नंबर 25 और इस Worksheet में हमें कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान विषय के भूगोल को जानना है और इसमें हम लोग विनिर्माण उद्योग के बारे में जानेंगे। हाँ, तो इसमें पहला प्रश्न है, पहले प्रश्न को हम देखते हैं कि विनिर्माण उद्योग जहाँ कुछ मामलों में कृषि पर निर्भर है, वहीं कृषि के विकास में सहायक भी है, कैसे? ठीक, तो इसके उत्तर को देखते हैं। तो उत्तर है इसका कि विनिर्माण उद्योग का बहुत सारा कच्चा माल कृषि से ही प्राप्त होता है, इसीलिए यह उद्योग कुछ मामलों में कृषि पर निर्भर है। जब इसके कच्चा माल कृषि से प्राप्त होता है तो जहाँ कृषि होगी वहीं अब विनिर्माण उद्योग लगेगा। जैसे कि गन्ने का जो चीनी का जो उद्योग है वो जहाँ गन्ने की खेती होगी वहीं पे लगेगा, तो वह निर्भर होगा गन्ने की कृषि पर। तो इसीलिए कह रहा है कृषि पर निर्भर है, वहीं कृषि के विकास में सहायक भी है। इसको भी देख लेते हैं। वहीं विनिर्माण उद्योग से ही कृषि के लिए रासायनिक उर्वरक और आधुनिक कृषि यंत्र बनते हैं, जिससे यह कृषि के विकास में सहायक भी है। मतलब विनिर्माण उद्योग से ही रासायनिक उर्वरक बनता है, जिस जो कि कृषि में काफ़ी सहायक होता है। खाद जिसको कि बढ़ा करके हम फसलों की पैदावार को बढ़ाते हैं, इसी को उर्वरक कहा जाता है। तो यह विनिर्माण उद्योग से ही होता है। और बहुत सारे कृषि यंत्र भी विनिर्माण उद्योग, मैन्युफैक्चरिंग उद्योग उद्योग ही बनाते हैं, जो कि कृषि के विकास में सहायक हैं। तो इस तरह से ये आपके पहले प्रश्न का उत्तर हुआ। अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। तो दूसरा प्रश्न है कि विनिर्माण उद्योग को आर्थिक विकास की रीढ़ कहा जाता है, क्यों? कोई दो कारण बताइए। ठीक, विनिर्माण उद्योग को आर्थिक विकास की रीढ़ क्यों कहा जाता है? पहला कारण तो ये हुआ कि इससे बहुत अधिक मात्रा में रोजगार मिलता है, तो जब रोजगार मिलेगा तो वहाँ के लोगों का आर्थिक विकास होगा, तो यह एक आर्थिक विकास हो गया। और दूसरा कारण यह हो जाता है कि इससे कृषि का विकास भी होता है, जिससे देश का तेजी से आर्थिक विकास होता है। तो जहाँ पर कृषि का विकास होगा उस जगह पर देश का विकास भी काफ़ी अधिक होगा, जो कि काफ़ी तेज़ी से वहाँ का अर्थव्यवस्था विकसित होगी, क्योंकि खेती से ही लोगों का जीवन स्तर जुड़ा रहता है। नेक्स्ट है तीसरा प्रश्न। तो तीसरा प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि आप अपने जीवन में प्रयोग करने वाली किन्हीं पांच वस्तुओं के नाम बताइए जो विनिर्माण उद्योग द्वारा निर्मित हैं। ठीक, तो विनिर्माण उद्योग द्वारा निर्मित वस्तुएं हैं मोबाइल फ़ोन, ये सबसे बड़ी चीज़ है जो कि सबके हाथों में आज तक आज मिलती है। तो अगर विनिर्माण उद्योग नहीं होता तो मोबाइल फ़ोन हमारे आपके हाथों में नहीं होता। दूसरा है कपड़े, हम जो कपड़े पहनते हैं वो भी विनिर्माण उद्योग के ही देन है। तीसरा टेलीविज़न सबके घर में है, रेफ्रिजरेटर और कलम, ये सभी विनिर्माण उद्योग से ही हमारे पास आते हैं। और नेक्स्ट चौथा प्रश्न है कि आपके शहर में या आसपास कौन से विनिर्माण उद्योग हैं। तो इसमें आपके अगल-बगल बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हमारे अगल-बगल जो हैं उसको हमने लिखा है। तो पहला है फूड प्रोसेसिंग यूनिट, जहाँ की खाने संबंधित कुछ चीज़ें बनती हैं, जैसे मान लीजिए कुरकुरे बनते हैं, चिप्स बनते हैं, ओट्स बनते हैं, या फिर टोमेटो सॉस, चिल्ली सॉस, ये सब जो बनता है, तो ये फूड प्रोसेसिंग यूनिट विनिर्माण उद्योग में ही आता है, जो कृषि आधारित उद्योग है। और नेक्स्ट है मसाला उद्योग। तो मसाला उद्योग हर जगह मिल जाता है जहाँ मसालों की पैकिंग होती है। तो इस तरह से ये सभी जो है सो सबके अगल बगल हर शहर में लगे होते हैं, तो आप इसको लिख सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो एस एस टी का Worksheet है, Worksheet नंबर 25, यह क्लियर हुआ। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि इस चैनल पर आपके लिए आपके सिलेबस के भी बहुत सारे चीज़ डाले जा रहे हैं, व्याकरण की चीज़ें भी डाली जा रही हैं, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के उन सब चीज़ों को देखना शुरू करें। और फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।
Yeah.